Hello friends, welcome to A24 knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे National Health Mission NHM MP की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन, जो कि फ्रेंड्स 3570 पोस्ट के लिए निकाली गई है। इसका ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये वैकेंसी है, नोटिफिकेशन है C H O and C C H post के लिए। सी सी एच का मतलब यहाँ पर है सर्टिफिकेशन इन कम्युनिटी हेल्थ। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इनके लिए आप अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हैं 2 फरवरी 2021 से 17 फरवरी 2021 तक। अब कैसे अप्लाई करना है और क्या डिटेल्स आपको फिल करनी है, ये हम इस वीडियो में बात करेंगे और इससे रिलेटेड डिटेल्स आपको मिल जाएगी jobrasta डॉट कॉम पर। अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं, jobrasta डॉट कॉम पर विजिट करके आप इसकी डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। बात करते हैं इसके ऑनलाइन पोर्टल के बारे में। तो ये इसका ऑनलाइन पोर्टल है, जहां पर फ्रेंड्स आपको देखिए जो पद का नाम है और आपको यहां पर अप्लाई का जो लिंक है वो आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए कुछ जो क्राइटेरिया है इनकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस का, वो पढ़ना बहुत ज़रूरी है। अगर आप एलिजिबल हैं तो ही आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर बीएससी नर्सिंग है, पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग है, जीएनएम है, तो फ्रेंड्स आप कम्युनिटी हेल्थ ट्रेनिंग के लिए अप्लाई करेंगे। और अगर आपके पास इन जो आपकी एलिजिबिलिटी है इसके साथ साथ आपके पास कम्युनिटी हेल्थ का सर्टिफिकेट भी है, तो फ्रेंड्स आप डायरेक्टली सीएचओ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर मैंडेटरी है पता होना, और इसके अकॉर्डिंग ही आप यहाँ पर जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहें कर सकते हैं। सेम प्रोसेस रहेगी अप्लाई करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जॉब समरी आपको मिलेगी, दोबारा से नोटिफिकेशन, जॉब डिस्क्रिप्शन मिलेगा, अप्लाई नाउ का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको करना होगा रजिस्ट्रेशन। इसके लिए आपको यहाँ पर साइन इन का ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ से साइन इन कर सकते हैं अगर आप रजिस्टर कैंडिडेट हैं। रजिस्टर कैंडिडेट नहीं है, रजिस्टर पर ऑप्शन दिया गया है, रजिस्टर पर क्लिक कीजिए। आपका यहाँ पर टाइटल सेलेक्ट करना है, आपका पूरा नाम, आपकी active and valid mail ID, आपका मोबाइल नंबर, आपको यहाँ एक पासवर्ड जनरेट करना है। तो यहाँ पर कोई भी गाइडलाइन नहीं है। पासवर्ड आप कोशिश कीजिए अल्फा न्यूमेरिकल बनाने की, मतलब अल्फाबेट्स एंड न्यूमेरिकल दोनों उस पासवर्ड में हो। इसके बाद एग्री करना है, सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर देना है और यहाँ से आपको साइन इन कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद फ्रेंड्स आप लॉगिन हो जाएंगे आपके जॉब डैशबोर्ड पर। अब यहाँ पर फ्रेंड्स जिस भी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हैं उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो ये फॉर्म है ये स्टार्ट हो जाएगा और फॉर्म स्टार्ट होने के बाद कुछ बेसिक जानकारी आपको फिल करनी है। सबसे पहले आपको फिल करना है आपका डेट ऑफ बर्थ। तो आपको यहाँ पर कैलेंडर मिल जाएगा, आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको आपका फादर नेम यहाँ पर देना है और अल्टरनेटिव कोई भी मोबाइल नंबर है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देना है आपका वर्तमान जिला और राज्य। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका देखिए एमपी एमपी के आपको ऑप्शंस यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अगर आप इनमें से नहीं है एमपी के निवासी तो आप अदर स्टेट भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद मैरिटल स्टेटस आपको सेलेक्ट करना है, सिंगल है, मैरिड है, वो आप सेलेक्ट करेंगे। और आपका यहाँ पर स्थायी पता विद पिन कोड आपको देना होगा। और यहाँ पर अगर आपका करंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप पूरा यहाँ पर इसको कॉपी कर सकते हैं। तो आपका जो भी एड्रेस है वो आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। नीचे अब आपको यहाँ पर आपका डोमिसाइल स्टेट देना है, किस स्टेट के आप निवासी हैं, डोमिसाइल डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, किस डिस्ट्रिक्ट के निवासी हैं, कैटेगरी आपकी क्या है। तो देखिए other state candidate automatic general में ही काउंट होंगे। इसके अलावा पीएच कैंडिडेट अगर आप हैं तो यहाँ से ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप वहीं के निवासी हैं और आप यहाँ पर कैटेगरी सेलेक्ट करना चाहें अपनी कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा आपको, यहाँ पर कोई भी क्रिमिनल केस का है या नहीं है तो आप यस या नो करेंगे। इसके बाद यहाँ से इसको डिक्लेयर करेंगे और submit and proceed to next करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको जो आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल्स हैं ये आपको एंटर करनी होगी। तो यहाँ पर देखिए जो भी आपने पोस्ट सेलेक्ट की है उसके अकॉर्डिंग डिटेल्स आपको एंटर करनी होती है। अब सबसे पहले टेंथ, ट्वेल्थ और बीएससी नर्सिंग या पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग, अगर आप सीसीएच के लिए अप्लाई कर रहे हैं, अगर फ्रेंड्स आप सीएचओ के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो विद आपका सर्टिफिकेट डिटेल्स आपको ये डिटेल एंटर करना मैंडेटरी है। टेंथ के लिए फ्रेंड्स आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपकी स्पेशलाइजेशन या सब्जेक्ट्स के नेम आप देना चाहे दे सकते हैं। मैं यहाँ पर अभी ऑल जनरल सब्जेक्ट्स यहाँ पर लिख रहा हूं, आपका जो भी है ऑप्शन वो आप यहां पर अपने अकॉर्डिंग लिख देंगे। आपका इंस्टीट्यूट का नाम आप यहां पर दे सकते हैं, पूरा नाम आप दीजिएगा। इसके बाद मोड ऑफ कोर्स आपको देना है, कब आपका कोर्स स्टार्ट हुआ, कब खत्म हुआ, ये आपको जानकारी देनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको आपका मार्किंग सिस्टम बताना है, परसेंटेज है, सीजीपीए है, उसके बाद यहाँ पर परसेंटेज देनी है और आपको आपकी मार्कशीट अपलोड करनी है। पीडीएफ, जेपीजी जैसे भी आप करना चाहें कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ से इसको ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स टेंथ की डिटेल एंटर करने के बाद ऐसे ही आप ट्वेल्थ की डिटेल पर फिल करेंगे। यहाँ पर आपकी स्पेशलाइजेशन जैसे आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स जो भी है वो, उसके अलावा सब्जेक्ट के नेम आप देना चाहें सब्जेक्ट के नेम दे सकते हैं। इसके बाद नेम ऑफ यूनिवर्सिटी क्या है, मोड ऑफ कोर्स आपका क्या है, इसके बाद कब से कब तक आपका कोर्स रहा है, मार्किंग सिस्टम है आपका, सीजीपी सिस्टम है, सीजीपी बताइए, परसेंटेज है, परसेंटेज बताइए और आपकी मार्कशीट को आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा बीएससी नर्सिंग का, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आपका कोर्स का नाम क्या है वो आपको यहाँ सेलेक्ट करना होगा, स्पेशलाइजेशन आपको देनी है, नेम ऑफ द यूनिवर्सिटी आपको देना है, इसके बाद मोड ऑफ कोर्स आपको देना है, इसके बाद फाइनल ईयर एग्जामिनेशन सेशन आपका कौन सा है, 2020 2021 है, अदर सेशन है या फिर ऑलरेडी पास है, आप यहाँ पर उसको सेलेक्ट कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स स्टार्ट डेट आपको देना है और इसके बाद एक्चुअल आपका या फिर एस्टिमेट डेट जो है कोर्स कंप्लीट होने का वो आप दे सकते हैं। मान लीजिए आपका कंप्लीट है तो आपको पता ही होगा कि कोर्स कब का आपका कंप्लीट हुआ है। 2020-21 है तो आप एस्टिमेट कोई भी एक ऐसी डेट दे सकते हैं जब आपको लगता है कि इस डेट पर आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। और यहाँ पर लास्ट सेमेस्टर या final year marksheet BSc nursing या पोस्ट बीएससी नर्सिंग वो आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा और उसके बाद आप यहाँ से इसको ऐड कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपके पास कोई एक्सपीरियंस है और आप एक्सपीरियंस की जानकारी देना चाहें तो ऐड न्यू एक्सपीरियंस करके यहाँ पर आप संगठन का नाम, संगठन की डिटेल्स, आपकी पोस्ट का नाम, कब से कब तक आपने काम किया, ये जानकारी आप दे सकते हैं। नहीं तो आप इसको डायरेक्टली सेव एंड प्रोसीड कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर है आपका प्रेफरेंस सिस्टम, तो यहाँ पर आपको लिस्ट मिलेगी प्रेफरेंस की, तो आपको यहाँ पर जो भी प्रेफरेंस पहले देनी है आप इसको ऐड कर सकते हैं। आपके अकॉर्डिंग यहाँ पर आपकी जो भी प्रेफरेंस लेना चाहें आपके एग्जाम सेंटर्स के लिए वो आप यहाँ ले लेंगे। अब इसके बाद भी फ्रेंड्स आप चाहें किसी को ऊपर नीचे करना चाहें वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं और ये करने के बाद आप इसको भी सेव एंड प्रोसीड कर देंगे। लास्ट में फ्रेंड्स आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा आपके फोटोग्राफ का, सिग्नेचर का और अपेंडिक्स का। अब ये अपेंडिक्स क्या है तो फ्रेंड्स जैसा कि हमने नोटिफिकेशन के वीडियो में बात की थी कि आपको यहाँ पर जो सर्टिफिकेट है वो अपलोड करना होगा। बात करें इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन के लिए तो मैं यहाँ पर फ्रेंड्स इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर आपको ये सर्टिफिकेट शो कर देता हूँ, जो कि आप सबसे नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए आपको मिलेगा ये सर्टिफिकेट 2 और इससे ऊपर आपको मिलेगा सर्टिफिकेट 1। अब ये दोनों क्या है तो फ्रेंड्स अगर आप यहाँ पर अपेयरिंग है फाइनल एग्जामिनेशन में तो कॉलेज लेटर हेड पर आपको जो सर्टिफिकेट है, आपका जो यहाँ पर सील है कॉलेज की, वो आपको लगवा कर अपलोड करनी है। अगर बात करें यहाँ पर अगर आपकी कंप्लीट है तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको कॉलेज लेटर हेड पर सर्टिफिकेट पर आपके जो कॉलेज है उसकी सील आपको यहाँ पर लगवानी है और वो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा जेपीजी फॉर्मेट में या पीडीएफ फॉर्मेट में, साइज एक एमबी से कम। Photo and signature friends 100 KB से कम रहेंगे और यहाँ पर जेपीजी फॉर्मेट में आप इनको अपलोड करेंगे। अपलोड करने के बाद इनका जो प्रीव्यू है वो आपको देखने को मिल जाएगा और प्रीव्यू देखने के बाद आप इसको सेव एंड नेक्स्ट कर सकते हैं। इसके बाद का फ्रेंड्स जो ऑप्शन है, जो भी आपने सारे स्टेप कंप्लीट कर दिए हैं, लास्ट में आपका प्रीव्यू एप्लीकेशन है। प्रीव्यू एप्लीकेशन वाले ऑप्शन को ध्यान से चेक करें, कोई भी गलती किसी भी स्टेप में नहीं होनी चाहिए। इसके बाद आप इसको यहां से डिक्लेयर करेंगे और कंफर्म एंड सबमिट करेंगे। ये ध्यान रखिएगा, कंफर्म या सबमिट करने से पहले प्रीव्यू एप्लीकेशन जरूर करें, डिटेल्स को चेक जरूर करें, कोई भी गलती किसी भी ऑप्शन में आपने ना की हो उसको आप सही से वेरीफाई करें और उसके बाद ही यहाँ से कंफर्म करके इसको फाइनल सबमिट आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको लास्ट में मिल जाएगा प्रिंट एप्लीकेशन का ऑप्शन। आप यहाँ से इसका फाइनल प्रिंट आउट निकालकर अपने पास रख सकते हैं फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जो ये फॉर्म है वो कंप्लीटली सबमिट हो जाता है, जो कि NHM MP recruitment 2021 है कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी जानकारी मैंने आपको प्रोवाइड की है ये फ्रेंड्स आपको jobrasta.com पर मिल जाएगी, वहां पर जाकर आप डिटेल्स को चेक कर सकते हैं।
आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.